नमस्कार, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL और इस समय आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं karnal से, जहां पर आपको बता दें कि तीन दिन पहले हमने आपको एक खबर दिखाई थी, जिस खबर में हमने आपको बताया था कि कैसे एक शख्स के ऊपर हनी ट्रैप की हनी ट्रैप की तरह एक मामले की शिकायत देकर उसे फंसाने की कोशिश की गई, उससे पंद्रह लाख रुपए मांगे गए और पंद्रह लाख रुपए मांगने वाला जो गैंग था उसकी कहीं ना कहीं मदद करने वाली वही महिला ASI हैं, जिन्हें कल विजिलेंस ने 4 लाख रुपए के साथ गिरफ्तार किया है। ये उनकी तस्वीर है और महिला का नाम है ASI सरिता देवी, जो कि karnal के सेक्टर बत्तीस तैंतीस थाने में आईओ के रूप में काम कर रही थी। ASI हैं। कल karnal की विजिलेंस ने इस महिला को, जो कि अधिकारी हैं, ASI हैं, जांच अधिकारी हैं, इनका काम है कि अगर कोई शिकायत सही आती है तो उसके ऊपर कार्रवाई करना, अगर कोई शिकायत झूठी आती है तो उस मामले में उससे भी कड़ी कार्रवाई करना। लेकिन आरोप फिलहाल गंभीर लग रहे हैं कि ये महिला ASI सरिता रानी अलग-अलग थानों के जो मामले हैं, सारे मामले अपने थाने तक ले जाती हैं, एक नेक्सस का ऑपरेट करती हैं या फिर उस नेक्सस के साथ मिली हुई है। इस मामले की जो जानकारी है वो जांच के बाद ही सामने आएगी। लेकिन जो ये शख्स जिनका नाम जॉनी राणा है, जो कि बीजना गांव से हैं, इनके भी काफ़ी गंभीर आरोप थे। तीन दिन पहले इन्होंने karnal के एसपी को शिकायत दी और अब इनकी शिकायत के ऊपर FIR दर्ज हो चुकी है उन लोगों के ऊपर जो कि इन्हें हनी ट्रैप के माध्यम से लूटना चाहते थे या यूं कहें कि इनसे उगाही करना चाहते थे, वो भी पंद्रह लाख रुपए की। और ASI सरिता, जिनकी तस्वीर अभी हमने आपको दिखाई, जिन्हें कल karnal विजिलेंस ने अरेस्ट भी किया है, ASI सरिता कैसे इन्हें कहती है कि समझौता कर लो, ले देकर समझौता कर लो, नहीं तो तुम्हें भी सुसाइड करना पड़ सकता है। जॉनी जी, ये FIR जो दर्ज हुई है, ये क्या FIR है, क्या पूरा मामला था? और जो ये महिला ASI कल रात को अरेस्ट हुई है, आपने संडे को इन पे आरोप लगाए थे, ट्यूसडे को ये अरेस्ट हो जाती है, क्या मामला था ये?
सर जी जो FIR दर्ज हुई है तो मेरी जो मैंने शिकायत की उसके आधार पर हुई।
एसपी साहब को दी थी शिकायत?
हाँ हाँ जी, जो मैम है ना, मैम ने मुझे पूरा हरासमेंट किया और जिस वजह सरिता एस आई मैम ने, उसने हाँ उसके फ़ोन में अगर चेक करोगे ना एक फ़ोटो भी है लड़के की, उसने मुझे ये दिखाया अगर आप है ना इस लड़के को देख रहे हो ना तो ये छः महीने के अंदर जेल में मर गया और तू देख ले अब।
हम्म हम्म कौन सी मैम ने? हम्म जिनको अरेस्ट किया कल। हम्म हम्म हम्म
मैं बोला जी मुझे कोई दिक्कत नहीं, अगर मैं मुजरिम हूँ ना, मैं आपके पास बैठा हूँ, मुझे अंदर कर दो आप।
तो मामला क्या था आपका जो बत्तीस तैंतीस थाने में गया?
मामला उन्होंने मुझे लड़े एक औरत थी, उसने मुझे आरोप लगाया भाई बलात्कार का।
हम्म
तो मैम के पास मैम ने मुझे फ़ोन किया पच्चीस तारीख को, सरिता एस आई ने ग्यारह बजे।
कौन सी मैम ने? हम्म
तो मैं बारह बजे मैम के पास पहुंच गया। मैम बोली भाई तेरे खिलाफ एक यह दरख्वास्त आई है, और मैं बोला मैम ऐसा है मेरे खिलाफ आप जांच कर लो।
हम्म
तो मैम बोलती है भाई उस तरफ से दो व्यक्ति है, एक लेडीज़ है और एक जेंट्स है, एक लेडीज़ टैटू वाली है, तो आप इनसे बाहर जाके सेटिंग कर लो।
हम्म कैसी सेटिंग?
भाई कोई लेन देन की ऐसे इशारा किया मैम ने।
हम्म।
वहाँ पे अगर कैमरा भी होना जहाँ मैम बैठती है तो उसमें सब कुछ समझ आया जाएगा मैम मुझे क्या कह रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे पार्क में लेकर चले गए मैं दो, एक लेडीज़ और एक जेंट्स था जो मुंह पे परना डाले हुआ था।
हम्म। हम्म।
वो बोलता है भैया पंद्रह लाख देने पड़ेंगे। मैं भाई हम तेरा फैसला कर देंगे, एफिडेविट दे देंगे तेरे को और तो बरी हो जाएगा।
हम्म पंद्रह लाख किस चीज़ के? हम्म।
इसके जो बलात्कार की दी थी।
किस शिकायत क्या दी थी उन्होंने? बलात्कार की शिकायत दी थी।
हाँ हाँ, इस इस पे है ना तो बरी कर देंगे हम तेरे को।
हम्म।
मैं बोला जी मेरे पास पैसे नहीं है, जो भी मेरी जांच होगी जांच मैं करवाऊंगा और मेरे पास पैसे नहीं है।
हम्म।
मैं बोल हम तेरे बारे में सब कुछ जानते हैं, तेरे घर पे क्या क्या है, ट्रैक्टर है, गाड़ी है, जो भी है। मैं बोला जी ऐसा है जी मेरे पास नहीं है कुछ भी, ना मैं दे सकता।
हम्म।
तो उसके बाद फिर मैं मैम के पास गया दोबारा, वहाँ पे सीसीटीवी कैमरे भी लगे हुए हैं। दो बार गया मैं थाने के अंदर।
हम्म।
मैम हाँ दोबारा फिर गया मैं अंदर।
बत्तीस तैतीस थाने में।
मैम से बोला मैम मका ऐसे ऐसे करके मुझसे तो पंद्रह लाख रुपए डिमांड कर रहे हैं। मैम बोलती है फिर तू पंद्रह नहीं बारह तेरह दस तक तो कुछ तो सेटिंग कर, तो दे उनको, देने तो पड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
मैम बोल बोलती है मुझे।
तो आपको क्या लगा जब मैडम ने ऐसे बोला कि पंद्रह नहीं देने, दस दे दे, आठ दे दे, बारह दे दे, तेरह दे दे, आपको क्या लगा सुन के?
मुझे सुन के ये लगा भाई इनकी सेटिंग आपस में, मैम की और उनकी।
किन किन की? हम्म।
अगर वहाँ सीसीटीवी कैमरे हो ना अंदर तो आप देख सकते हैं मैम मुझसे क्या बातें कर रही हैं।
हम्म। हम्म। तो अब जो मैडम ये अरेस्ट हुए हैं कल, आपको लग रहा है कि उनको सही अरेस्ट किया गया, चार लाख रुपए के साथ गिरफ्तार हुए हैं?
ठीक है, वो तो मैम देखो जो जांच कर, करता उन्होंने पकड़ा है, उन्होंने सच्चाई होगी जब भी पकड़ा है विजिलेंस टीम ने।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर जो उस मैम से भी गहनता से पूछताछ की जाए ना, वे सारी बता देंगे उन्होंने कहाँ पर क्या क्या किया है।
हम्म।
जहाँ पे पानीपत थे, जहाँ पहले यहाँ से पानीपत ड्यूटी रही है, वहाँ से भी मुझे भी एक लेडीज आई थी, उसने बता असंध असंध से लेडीज आई थी, उसने बताया।
असंध से जो आए।
तो मैम वहाँ पे भी ऐसे यानी ट्रैप के काफ़ी केस कराया मैम ने और काफ़ी ग्रोथ था इनका।
हम्म। तो क्या लग रहा है आपको कि जो पुलिस होती है, पुलिस का काम होता है जांच करना, अगर आप गलत हैं तो आपको अंदर करें और अगर शिकायत करता गलत है उसको अंदर करें, मैडम ने दोनों में से कोई काम किया?
मैं ये कहना चाहता हूँ जी, सभी देख पुलिस सभी तो एक जैसी नहीं होती।
हम्म।
अगर पुलिस सारी एक जैसी होती तो मुझे कभी का अंदर करके और, और मेरे पे बलात्कार का केस साबित हो जाता कभी का।
हम्म। हम्म।
अगर जो भी है जांच चल रही है मेरी, तो देखो जांच चल रही है, जो भी मैं ऊँगा मैं साबित पा दूंगा।
हम्म। मुझे ये बताओ, जो ये मामला था आपका बत्तीस तैतीस थाने में क्यों पहुंचा?
अरे
बत्तीस तैतीस थाने का क्या था इसमें
वो तो जी था तो सिटी आयो या इसका सदर थाने का, तो मामला तो वहाँ जानबूझ के पचा गया सर।
या सदर का? हम्म। और ये कल वाला मामला भी ऐसा ही है, कहीं और का था?
कल वाला हाँ ये भी पता लगा है।
तो क्या लग रहा है आपको कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि इन सब लोगों के साथ साठगांठ होती है, खेल ही पैसे का है कि भाई थाना कोई भी लगता हो लेकिन इस थाने में पर्चा दर्ज कराओ तुम्हारा काम हो जाएगा?
वो तो जी देखो जांच होगी जी, उनकी जांच का विषय है, उसके बारे में तो हमें नहीं पता सर।
हम्म। बंद करो। हम्म।
तो हम तो ये कहना चाहते हैं जी देखो जो मैं इस
बंद करो। हम्म।
बोलो बोलो बोलो।
जो मैं इस विषय में फंसाया गया ना, इसमें मैम की भी साजिश है और मैम को भी पता है मेरा नंबर किसने दिया है, क्यों मैम ही बताएगी अब तो भाई इसका नंबर कैसे उस लड़की तक आया।
हम्म। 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 हम्म।
लड़की को भी जानती है, जो भी है, जो एक दो है, एक लेडी है जो भी है, पर मैं एसपी साहब से गुजारिश यही करूँगा जी, देखो पुलिस प्रशासन सभी एक जैसा नहीं होता, अच्छे भी है इंसान, सारे अच्छे हैं, कुछ एक दो अगर ऐसा होना उनकी जांच होनी चाहिए, भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए।
एसपी साहब से कुछ कहना चाहोगे? हम्म। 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 हम्म।
और उनके है ना रूम में कैमरा जरूर होना चाहिए कि वहाँ पे पता लगे मैं क्या बात कैसे कर रहे हैं।
किससे कर रहे हैं, हम्म।
और मतलब अगर मैं जैसे मैं गया, मुझसे ऐसी ऐसी बात करी, अगर वहाँ कैमरा हो ना तो सारी साबित हो जाएगी। मैं
तो एक जॉनी भाई ये बताओ, आपका घर बीजना में है, फ़ोन आपका ऑन था, आपने मैडम को ये भी बोला कि आप चाहे तो मुझे अरेस्ट कर लो, जांच कर लो, ये आपके घर क्यों गए?
सर मैं मैम के पास जब दो, दो बार जा चुका हूँ और मैं कह रहा मैम मैं आ चुका हूँ, मुझे कर दो अंदर, मैं तैयार हूँ।
हम्म।
मैम बोलती है तू इतने एकदम इतने एकदम कैसे तैयार हो रहा है तू अंदर जाने के लिए, उनको तू तो ज़्यादा जल्दी है तुझे अंदर जाने की।
हम्म।
मैं बोलता हूँ मैम वो तो जब आपने मुझे बुलाया तो मैं आ गया, अगर मैं मुजरिम हूँ तो मुझे कर दो या आप जांच कर लो।
हम्म। हम्म।
उसके बाद मेरा फ़ोन बैटरी लो हो गई, मैं बंद था, तो मैम घर पे गए और वरना गाड़ी थी, और वरना गाड़ी में नहीं, वरना गाड़ी थी और उस हाँ ब्लैक कलर की, मुझे बताया उस पर नंबर प्लेट नहीं थी आगे पीछे।
हम्म। हम्म। सरकारी गाड़ी पे नहीं गए? काले रंग की नंबर प्लेट नहीं थी?
न, आपने ये बताओ जब गाड़ी कंपनी से आती है टेम्परेरी नंबर तो होता ही है, उस पर टेम्परेरी नंबर तो होना चाहिए था, अगर वैसा नंबर नहीं हो तो उस पर नंबर प्लेट थी नहीं और बिना वर्दी के थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैम बोलती है मैं तो है ना आप न, हम नहीं, वहाँ मेरे घर वालों को बोलती है मैं तो इसलिए आई हूँ भाई तुम अपनी सेटिंग कर लो, मैं पंद्रह मांग रहे हो तुम दस में कर लो।
आपके घर जाके हम्म। हम्म।
और उसके बाद उनको मैं सरकारी गाड़ी में भी आ सकूँ थी, मैं इसलिए आई भाई तुम अपना पहले अपना रास्ता निकाल लो इस बात का।
हम्म। तो आप देख सकते हैं सारे का सारा जो खेल है सेटिंग का खेल है। किस तरह से महिला ASI सरिता रानी, महिला ASI सरिता रानी, ये इनकी तस्वीर है। और समझकर देखिए कि एक महिला अधिकारी का हौसला इतना बुलंद कैसे हो सकता है कि वो किसी आरोपी के घर चली जाती है, प्राइवेट गाड़ी पे बिना नंबर की ब्लैक कलर की वरना गाड़ी पे वो किसी के घर चली जाती है और जाकर कहती है कि आप सेटिंग कर लीजिए नहीं तो आपका बेटा अंदर हो जाएगा। यहाँ से पूरे खेल को समझा जा सकता है। और ये सब कहाँ चल रहा है? सीएम सिटी karnal में। सीएम सिटी karnal में ये सब कुछ चल रहा है। और तब चल रहा है जब कहा जाता है कि भ्रष्टाचार खत्म है, मामला हमारे संज्ञान में नहीं है और हम करप्शन के ऊपर कार्रवाई करते हैं। यहाँ पर सवाल ये है कि पकड़े जाने वाले अधिकारी तो गिने चुने होते हैं, इक्का दुक्का होते हैं, लेकिन रिश्वत का जो खेल है किस लेवल पर चल रहा है इसके ऊपर बोलने समझने के लिए फिलहाल कोई तैयार नहीं है। आपको बता दें कि इस मामले के अंदर विजिलेंस ने यह खुलासा किया है, जो शिकायतकर्ता पक्ष है उसने ये खुलासा किया है कि इस मामले के अंदर जो महिला ASI हैं उन्होंने जो आठ लाख रुपए की रिश्वत, जिस मामले में वो कल गिरफ्तार हुई हैं, उसमें जो आठ लाख रुपए की रिश्वत मांगी थी उसमें कुछ पैसे डीएसपी और कुछ पैसे एसएचओ, पाँच लाख रुपए डीएसपी को दिए जाने हैं, दो लाख रुपए एसएचओ को दिए जाने हैं, मेरे पास तो सिर्फ एक लाख रुपए आएंगे। इस मामले की जांच अपने आप में गंभीर हो जाती है जब आरोप काफ़ी ऊपर तक चले जाते हैं। Karnal के एसपी गंगाराम पूनिया इस मामले को लेकर काफ़ी गंभीर है और फिलहाल ऐसी सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि इस महिला अधिकारी को आज सस्पेंड कर दिया जाएगा और उसके बाद इसकी अंदरूनी इंक्वायरी भी करवाई जाएगी कि आखिर ये पूरा मामला क्या था, कौन-कौन लोग इसमें शामिल हैं और क्या इस तरह के और मामले भी ASI सरिता रानी के पास गए थे जिसमें शिकायतकर्ता का जो थाना था वो कोई और था, लेकिन शिकायत पहुंच जाती है सरिता रानी ASI के पास, जिनके ऊपर आरोप ये भी लगा रहे हैं कि मुझे कहा गया कि आप 10 लाख रुपए में सेटिंग कर लीजिए, नहीं तो आपको अंदर कर दिया जाएगा। फिलहाल इनकी शिकायत के ऊपर Karnal के थाना सदर में FIR दर्ज कर दी गई है उन लोगों के ऊपर जिसमें ASI सरिता का भी नाम लिखा गया कि उनका फ़ोन मेरे पास आया था और शिकायतकर्ता पक्ष का भी नाम लिखा गया कि मेरी झूठी शिकायत थी, 15 लाख रुपए मुझसे मांगे गए और अब इनके मामले की जो जांच है वो थाना सदर पुलिस कर रही है। कुछ और भी कहना चाहेंगे?
सर मैं ये कहना चाहूँगा, जो मैम की पहले भी ड्यूटी पानीपत साइड रही है तो वहाँ से भी खबरें आ रही है भाई ऐसे ऐसे हुआ। मैं तो इनकी इनकम की जांच कराना चाहता हूँ, जो इन इनके पास इनकम कितनी है, क्या, क्या कहाँ से आई, आय से जो भी है भाई कैसे।
हम्म आय से अधिक संपत्ति की।
ये मैम को हमारी संपत्ति का तो पता लग गया भाई इसके पास ट्रैक्टर है, गाड़ी है, जो है, अब तो उस अपनी का भी तो पता लगना चाहिए क्या है क्या नहीं है।
हम्म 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 तो ये आम आदमी की आवाज़ है, जॉनी राणा इनका नाम है और सीधे तौर पर कह रहे हैं कि जांच होनी चाहिए आय की भी कि आखिर कितना पैसा आज तक अर्जित कर चुकी हैं जो ASI सरिता। मेरी आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं Aakarshan Uppal Karnal से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद। अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।